हुआ है फोक्स मेरे नाम अनुराग अगरवाल है और मैं पिछले करीब 1111 से आप लोग के ट्रेंग देरों कि कैसे आपको स्टेज पर आके लोग अड्रेस करना है पॉब्लिक स्परिंग कोर्स और साथ मैं बिजनेस कोर्स इन कोर्स को अगर आप जाइन करना चाहते हो पहले क मैं आपके पास लेकिया हूँ एक और तरीका जिससे युल भी एबल टू करनेंस पीपल टू यॉर पॉइंट अफ्यू आप बहुत जल्दी परस्वेसिव बनेंगे इसे एक और तरीके से अगर आपको इस तरीके पसंदा रहे तो नीचे की तरफ कॉमेंट सेक्शन में जा बात है पसे करीब 17 साल पहले जब मैंने इस प्रफेशन को स्टार्ट किया तो मेरे पास मेरे बैश में जब महारा बैश हुआ करता था तो एक लंबा सा सर्ड था वो मेरे पास आया और उसका नाम था सुरिंदर से और सुरिंदर सिंग जो था वो शायद मेरे ख्याल से OBC ब मैंने का बताओ जी आपकी क्या प्रॉब्म है जी मैं हो बैंक का मैनेजर और अब से एक साल पहले अचा मेरा जो बैंक है वो नैशलाइज बैंक है और हमारे बैंक के अंदर क्या होता है कि जो होता है वो एक एक विंडो पर जा जाके काम कराना होता है अगर हम लोग को पैस को में क्या होता है कि कोई भी कस्टमर किसी भी एक टेबल पे जाकि वो बैट आ उसके एकी टेबल पे सारे कि सारे काम हो जाते हैं जैसे की ICC बैंक है HDFC बैंक के अंदर ICSA बैंक के अंदर इस प्रकार से सिंगल विंडो ऑपरिशन होती है अगर हमारे नेशलाइस बैंक में मेरे वाले बैंक के अंदर ये हो जाए तो उसके बाद मैं जानता हूं कि बैंक की प्रोड़क्टिविटी बहुत बढ़ जाएगी और मेरे नाम बहुत का बैंक है इस कहांसे कोई भी चेंज होना नहीं चाहता कोई भी नहीं चाहता कि मैं चेंज करूँ बैंक को अंदर मिनत करनी पड़े सौफ़िर को सीखना पड़े अनुरा कोई ऐसा तरीका है जिससे कि मैं उनको कन्विंस करा सकूँ हम लोगों ने बैच्च खतम हुने के बाद सेशन खतम हुने के बाद आदा पॉना एक घंटे तक हम लोगों ने खाना पुसी करी उसके बाद वो था संडे सेरडे को उनके हाँ पर शाम को आदे घंटे की मिटिंग जो होती है उस मिटिंग के अंदर कैनी बिलीव उससे में करीब 40 के करीब उसके कुलीक थे वही कुलीक जो एक साल पहले उसको कह रहे थे कि सिंगल विंडो आपरेशन नहीं होना चाहिए उस मिटिंग के आदे घंटे के बाद सारे के सारे उसके कुलीक एक ही बात कह रहे थे सिंगल विंडो आपरेशन सिंगल विंडो आपरेशन वही सिंगल विंडो आपरेशन जिसको एक साल पहले उन लोगों ने मना किया था, उसके पर वो सब के सब उसी वक्त से लग गए, क्योंकि उनको लगा ये आइडिया हमारा है, और डेट महीने के बाद वो बैंक वाके में सिंगल विंडो आपिशिंग ले तयार था, सारे के सारे सॉफ्टर लोगों ने सीख लिये थे, और बैंक की प्रड़क्टिटी चल पड़ी, इतनी जादा कि कोर्स खतम होने के बाद, सुरिंदर ने मुझे 6 मेरे के बाद फोन किया कि अनुराग मेरा ख्याल था कि बैंक की प्रड़क्टिटी कड़ी 15 से 20 से 25 परसंट बढ़ेगी, can you believe 45 से 50 परसंट बढ़ चुकी है, यहाँ पर डिपॉसिट्ट जो हैं, वो कहीं जादा आ रहे हैं हमारे बैंक के अंदर, लेकिन उस सेरड़े को अधे पौने घंटे के अं उसके कुली थे, जो की कॉनफेंट थे, उसके विशास के लोग थे, इनके बीच में थोड़ी सी सांटकाट हुई, थोड़ी से अंडर दर टेबल हुई, और जैसे मिटिंग स्टार्ट हुई, उनका एक दोस्त, जिसके साथ में उसकी अंदर टेबल, उसकी सेटिंग हुई थी, वो अचानक खड़ा हुई, उसने का, सुरेंदर जी आपको याद है, एक साल पहले आपने कहा था, वो सिंगल विंडो ऑपरेशन, कहते हैं, मैंने इस प्रजेक के बहुत बड़ा है, और अगर हमारे बैंक में सिंगल विंडो ऑपरेशन स्टार्ट हो गया, तो हमारी रेनिंग बाउट कम होगी, हमें कम मेहनत करनी पड़ेगी, ऑपरेटिक्रिविटी कहीं जाद बढ़ जाएगी, बहतर है कि हम लोगो सिंगल विंडो ऑपरेशन का जो समय है, वो आचुका है, हमारे बैंक में होना चाहिए, सुरेंदर ने ने का, नहीं या, वो मेरी गल्ती हमारा है कि अगर हम लोग सिंगल विंडो ऑपरेशन बाकी और प्रविटाइज बैंक के तरह कर लें अपने बैंक के अंदर, सब के सब, चौथा ख़ड़ा हुआ, पांचवा, छटा, साथवा, आठवा, दसवा, पंद्रवा, भीसवा, चालिस के, चालिस को लीग, उसके एक ही बात करें था आद हगिंटे में, जी इसमें फाइदा तो है, सिंगल विंडो ऑपरेशन, सिंगल विंडो ऑपरेशन, सिंगल विंडो ऑपरेशन, सिंगल विंडो ऑपरेशन, सुने दे कहता है, यार, देखो, वो मेरी गलती थी, एक साल पहले, लेकिन अगर आप सब क सब लोगों को लगा इसमें हमारा फायदा है यह आइडिया हमारा है सब के सब ने मेनत करकर के उपर से अप्रूबल भी लिए बैंक को सजाया बैंक को चेंज किया सारे के सारे साफ़एर सीखे और बैंक की पर्टिविटी कहीं ज़्यादा बढ़ गए हुआ क्या था सुरंदर ने वही आइडिया अपने दोस्तों के थ्रू से उन तक पहुंचाया उन सब को लगा कि आइडिया हमारा है लेड अदब पसंद फिल्द आइडिया इस हिस आपने देखा होगा जितनी प्लिटिकल रैलीस होती है कहीं पर मिं कोई भाशन होता है अकर दो लाट लोग आते हैं तो इसमें से 25 आप उरिजिन होते हैं बाकी के पहुंचे पाने दो लाट लोग आते नहीं है वो आएवे लोग नहीं होते हैं उपने को चेंज करने के लिए क्यों ताकि आपको लगे यह अपिनल आपका है और तब आपको लगता है वही प्रेडिकल पार्टी सही है आपने देखा होगा जितने मिन लाफटर शोज होते हैं जैसे कबिल शर्मा का शो है अगर उसमें से वो जो कैंड लाफटर है उसको हटा दिया जाए उसमें से वो जो सिद्धू है वो हटा दिया जाए उसके पीछे जो 6-7 लड़किया लगी होती है बैटी होती है अगर वो हट जाए अगर कैंड लाफटर हट जाए तो आपको वो शो इतना भारा लगेगा कि आप 5 मिनिट से जाओ उसको देख नहीं पाएंगे क्यों? क्योंकि इस प्रकार से कैंड लाफटर को देख करके और सिद्धू से जबरसी हसी करवा करके उस शो को आगे बढ़ाया जाता है आपकी उपिन को चेंग किया जाता है तो let the other person feel that the idea says अपने खुपड़े को लगा अपने डोम को लगा कुछ ऐसा यूज करो जिससे कि दूसरे इंसान को लगे यह आइडिया मेरा है यह आइडिया तुम्हारा नहीं यह आइडिया मेरा है जब इंसान को लगे का आइडिया हमारा है वो अपनी जान लगा कि एंथूसरे के लिए उसके पर काम करेगा एंड यूज बी अबल तू कर्विश पीपल पी यह आइडिया लेकिन ख्या रखेगा इसमें ऐसा कुछ मत कीजे जिससे की दूसरे का नुकसान हो आपका फाइडा दूसरे का फाइडा बहुत अच्छी बात है आपका फाइडा दूसरे का फाइडा नहीं भी है कोई बात नहीं लेकिन आपका फाइडा दूसरे का नुकसान ऐसी कोई चीज हम लोगों को नहीं करने चाहिए दोस्तों अगर आपको यह आईडिया भी पसंद आया हो तो नीचे कमेंट में जाके जूरूर लिखेगा मैं आपको इसी प्रकार से नए से नए से नए आईडिया देता रहूँगा और साथ में मत भूलेगा अगर आपको इन कोर्स को जॉइन करना है पॉबिसमिंग कोर्स को आप बिजनस कोर्स को उपर लिखेवा निम्बर पर आप कॉल कर सकते हैं और इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ में और हाँ अगर अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है मुझे नहीं समय जाता है अप लोगों ने क्यों नहीं किया है अगर नहीं किया तो अब कर लीजे और साथ में उसके बेल आइकन को आप क्लिक करेंगे तब ही आपको ये वीडियो लगातार आपको मिलते रहेंगे और हम लोग मिलते हैं मेरी नेक्स वीडियो में बाबाई शबा कहर मुपी सिंग यांग गुड़ाइट